कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। चलिए आज हम लोग algebra यानी कि बीजगणित के बारे में पढ़ेंगे। मैथमेटिक्स का एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है algebra, यानी कि इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, इसको हिंदी में हम लोग बीजगणित के नाम से जानते हैं। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर algebra जो है इसमें जो होता है संख्याएँ, इसमें क्या होती है, संख्याएं दो तरह से होती है। algebra की अगर हम बात करें तो इसमें संख्याएं इसके दृष्टिकोण से संख्याओं को दो प्रकार में बांटा गया है। कितना प्रकार में बांटा गया है? संख्याओं को दो प्रकार में बांटा गया है। इनमें से algebra के दृष्टिकोण से हम लोग देखें तो पहली संख्या क्या है, पहली संख्या जिसको हम चर संख्या बोलते हैं। algebra में क्या है, पहली संख्या जिसको हम क्या बोलते हैं, चर संख्या। यानी कि संख्याओं को दो प्रकार में बांटा गया है। इनमें पहली संख्या क्या हो गया, पहली संख्या हो गया चर संख्या, जिसको हम इंग्लिश में वेरिएबल नंबर्स बोल सकते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, वेरिएबल नंबर बोलते हैं। और दूसरा संख्या हमारा क्या है, दूसरा संख्या हमारा है अचर संख्या। दूसरा क्या है, दूसरा है अचर संख्या, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, जिसको हम इंग्लिश में कांस्टेंट नंबर बोलते हैं। अचर संख्या यानी कि इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कांस्टेंट नंबर बोलते हैं। अब हम लोग जानेंगे यहाँ पर कि जो संख्याएं दो तरह की हुई, यानी कि पहली संख्या चर संख्या और दूसरी अचर संख्या। तो इन दोनों संख्याओं के बारे में हम लोग जानेंगे कि चर संख्या किसको कहते हैं, यानी कि जिसका मान बदलते रहता है, जिसका मान वेरी करते रहता है, तो उसको हम चर संख्या बोलेंगे। यानी कि अल्फ़ाबेटिकल नंबर से एक्स वाई जेड इस तरह के नंबर्स को हम लोग क्या बोलेंगे, चर संख्या बोलेंगे। यानी कि इसका जो मान होगा, एक्स का जो मान होगा, वाई का जो मान होगा, जेड का जो मान होगा, तो इसका मान क्या होगा, यह कभी मतलब कांस्टेंट नहीं रहेगा, यह हमेशा बदलते रहेगा, इसका मान वेरी करते रहता है। तो इसीलिए हम इसको चर संख्या बोलते हैं। यानी कि अल्फ़ाबेटिकल नंबर्स को हम लोग चर संख्या बोल सकते हैं। यानी कि इसका मान क्या होता है, वेरी करते रहता है, इसीलिए इसको वेरिएबल नंबर्स कहते हैं, चर संख्या कहते हैं। अब हम लोग यहाँ पर जानेंगे अचर संख्या किसको कहते हैं। अचर संख्या उसको कहते हैं यानी कि इसको कांस्टेंट नंबर, यहाँ से ही पता चलता है कांस्टेंट नंबर जिसका मान स्थिर हो, यानी कि एक दो तीन चार इस तरह की संख्याओं को हम लोग अचर संख्या बोल सकते हैं। यानी कि इसका मान कांस्टेंट रहता है, इसका मान कभी नहीं बदलता है, इसका मान पहले से कांस्टेंट है, तो इसकी इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, इसीलिए हम इसको अचर संख्या के नाम से जानते हैं। तो अब हम लोग जानेंगे कि यहाँ पर जो चर संख्या है, यानी कि जैसे कि x हमारा चर संख्या क्या है, x हमारा अल्फ़ाबेटिकल नंबर से है, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा चर संख्या हो गया। तो इसके पीछे क्या छुपा हुआ है, कोई भी संख्या हो उसके पीछे क्या छुपा हुआ रहता है, उसके पीछे प्लस का साइन छुपा हुआ रहता है। और y जैसे कोई भी चर हो या चर संख्या हो तो उसके पीछे क्या रहता है, उसके पीछे प्लस का साइन छुपा हुआ रहता है, चाहे वो दे या ना दे, लेकिन उसके पीछे क्या रहता है, प्लस का साइन छुपा हुआ रहता है, यानी कि उसके पीछे धनात्मक पावर रहता है। तो अब हम लोग जानेंगे कि यहाँ पर चर संख्या जैसे कि x plus x, यानी कि दो चर संख्याएं मिलकर क्या हो जाएंगी, x plus x मिलकर टू एक्स हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी, x plus x मिलकर टू एक्स हो जाएंगी। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से हम लोग चर और अचर संख्याओं का योग करते हैं, यानी कि two x plus three y, two x plus three y, दो क्या है, दो एक अचर संख्या है, ये x क्या है, x एक चर संख्या है, तीन क्या है, तीन एक अचर संख्या है, y क्या है, चर संख्या है। यानी कि इस तरह से two x plus three y is equal to what. तो इस तरह से हम लोग यहाँ पर दो चर और अचर संख्याओं का योग को हम सॉल्यूशन कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पर और भी एग्जांपल से समझेंगे कि जैसे कि यहाँ पर हमारा क्या हुआ, माइनस फोर एक्स, क्या हुआ, minus four x plus minus three x क्या हो जाएगा, minus four x minus three x क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, क्या होता है, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है। लेकिन यहाँ पर देखेंगे कि सबसे बड़ा इसमें क्या है, इन दोनों में सबसे बड़ी संख्या क्या है, चार है। तो सबसे बड़ी संख्या का जो चिन्ह रहेगा तो उसी को हम लोग यहाँ पर देंगे, यानी कि अगर दो माइनस रहे, माइनस इंटू माइनस तो प्लस का उसका वैल्यू होता है, लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी संख्या होगी तो उसका जो वैल्यू रहेगा उसी वैल्यू को हम लोग साइन को यहाँ पर डिनोट करेंगे। यानी कि चार और तीन कितना हुआ, सात हुआ, यानी कि माइनस फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स क्या हो जाएगा, सात एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या देंगे, माइनस का चिन्ह देंगे, यानी कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस तो होता है, लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी संख्या होगी तो उसका चिन्ह हम लोग क्या डिनोट करना है, यानी कि माइनस फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स क्या हो जाएगा, माइनस सेवन एक्स हो जाएगा। लेकिन अगर हम इसके विपरीत बात करेंगे, जैसे कि यहाँ पर दस एक्स दिया हुआ है, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, दस एक्स दिया हुआ है, और इसमें हम लोग सात एक्स घटाएंगे, यानी कि बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, दस एक्स में से सात एक्स घट गया तो कितना बचा, थ्री एक्स बचा, तीन एक्स बचा। यानी कि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर प्लस का चिन्ह था और यहाँ पर हम क्या घटा, माइनस का चिन्ह में घटाए यहाँ पर, तो क्या हो गया, यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या दस है, तो दस का जो साइन है वो क्या है, दस का साइन प्लस है, तो यहाँ पर भी प्लस हो जाएगा। यहाँ प्लस लिखते नहीं है लेकिन यहाँ ऑटोमेटिक ये प्लस थ्री एक्स हो जाएगा, यानी कि बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटेगा तो क्या हो जाएगा, वो थ्री एक्स हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग क्या कहते हैं, दस एक्स में से सात एक्स घटाए थे, लेकिन यहाँ पर हम लोग सात एक्स में से दस एक्स घटाएंगे, अब क्या होगा, सात एक्स में से अगर हम लोग दस एक्स को घटाएंगे तो अब क्या होगा, यहाँ पर अब हम लोग देखेंगे जैसे सात एक्स दिया हुआ था, यहाँ पर ऑटोमेटिक प्लस का साइन छुपा हुआ है, प्लस का साइन छुपा हुआ है, तो हम लोग जानते हैं कि दस में से सात घटेगा तो कितना बचेगा, दस में से सात घटेगा तो कितना बचेगा, तीन एक्स बचेगा। लेकिन अब हम यहाँ पर साइन की बात करते हैं, यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या क्या है, सात और दस में सबसे बड़ी संख्या क्या है, दस है, और दस का साइन क्या है, दस का साइन क्या है, माइनस है, तो यहाँ पर क्या देना पड़ेगा, माइनस देना पड़ेगा। या हम इसको दूसरे तौर पर समझ सकते हैं कि यहाँ छोटी संख्या में से बड़ी संख्या को घटाया जा रहा है, तो इसका ऑटोमेटिक चिन्ह क्या हो जाएगा, इसका ऑटोमेटिक चिन्ह माइनस हो जाएगा, यानी कि सात एक्स में से अगर दस एक्स घटेगा तो उसका चिन्ह क्या हो जाएगा, उसका चिन्ह क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स हो जाएगा। तो चलिए अब हम लोग कुछ ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे जो कि हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि हम लोगों ने कितना सीखा, कितना कुछ सीखा हम लोगों ने। तो हम लोग कुछ क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए हम लोग यहाँ पर कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Three x minus five plus four x तो इसको हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ये इतना बड़ा देखने में लग रहा है, लेकिन आइए हम लोग यहाँ पर इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। तो क्या है यहाँ पर सबसे पहले थ्री एक्स है, क्या है थ्री एक्स है, और यहाँ पर क्या है फोर एक्स है। पहले हम एक्स ग्रुप को अलग अलग करेंगे, यानी कि इसमें दोनों ग्रुप दिया हुआ है, एक्स और वाई दोनों ग्रुप दिया हुआ है, दोनों चर संख्या और चर संख्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एक्स वाले को अलग कर लेंगे, यानी कि यहाँ पर जो प्लस थ्री एक्स दिया हुआ है तो उसको हम यहाँ पर लिख लेंगे, और यहाँ पर जो फोर एक्स है यानी कि एक्स वाला जो चर संख्या है तो उसके पीछे क्या साइन है, उसके पीछे प्लस का साइन है, तो यहाँ पर इसको लिख लेंगे, यानी कि ये थ्री एक्स हो गया या फोर एक्स हो गया, तो ये दोनों हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे। अब उसके बाद हमारा क्या आता है यहाँ पर, उसके बाद हमारा आता है यहाँ पर फाइव वाई, उसके बाद क्या आता है फाइव वाई, और यहाँ पर क्या चिन्ह है वाई ग्रुप का, यहाँ पर चिन्ह है माइनस सिक्स वाई। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि थ्री एक्स और प्लस फोर एक्स कितना हुआ, सेवन एक्स, अब माइनस क्या हुआ माइनस फाइव और माइनस सिक्स वाई कितना होगा, यानी कि हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी संख्या होगी उसी का हम लोग चिन्ह देंगे, यानी कि सिक्स सबसे बड़ी संख्या है तो सिक्स का चिन्ह क्या देंगे, यहाँ पर माइनस देंगे। तो छः और पाँच कितना हो गया, ग्यारह वाई हो गया। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, सेवन एक्स माइनस ग्यारह वाई। यहाँ पर आंसर इसका क्या हो जाएगा, सेवन एक्स माइनस ग्यारह वाई। तो यहाँ पर हम लोग ना जाना कि इस इतनी बड़ी संख्या को हम लोग किस तरह से एक्स और वाई ग्रुप में अलग अलग करके उसको सोल्यूशन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर कुछ नियम जान लेते हैं ताकि हम लोग को किसी भी तरह से माइनस प्लस में कुछ दिक्कत ना हो। क्या है, यहाँ पर हम लोग कुछ नियम जान लेंगे ताकि हमको किसी भी तरह के गुना भाग में कुछ दिक्कत ना हो। तो सबसे पहले नियम की बात करेंगे हम लोग, तो इसमें नियम क्या है, इसमें नियम हमारा क्या है कि यहाँ पर एक्स, एक्स और गुना वाई होगा तो क्या हो जाएगा, एक्स गुना वाई होगा तो इसको हम लोग एक्स वाई के रूप में लिख सकते हैं। क्या हो गया, एक्स को जब हम वाई से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो एक्स वाई हो जाएगा। ये एक नंबर हुआ। और दूसरा नियम क्या है, दूसरा नियम है अगर एक्स का चिन्ह, चिन्ह माइनस रहेगा और वाई का चिन्ह प्लस रहेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर एक्स का चिन्ह माइनस रहेगा और वाई का चिन्ह प्लस रहेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस एक्स वाई हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक माइनस है प्लस है तो माइनस प्लस माइनस होता है तो इसलिए क्या हो जाएगा, माइनस एक्स वाई हो जाएगा। अब तीसरे नंबर की अगर नियम की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर यहाँ पर एक्स पॉजिटिव है और वाई क्या है, वाई निगेटिव है, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी वही एक्स माइनस एक्स वाई हो जाएगा। अब हम लोग चौथे नियम की बात करेंगे। चौथा नियम क्या है, माइनस एक्स है और माइनस वाई है, तो यहाँ पर जैसे हमने पीछे बताया भी था कि यहाँ पर जो दो अगर माइनस इंटू हो रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वो प्लस हो जाएगा, यानी कि माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि इसका मान क्या हो जाएगा, इसका मान एक्स वाई हो जाएगा। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पर बात करेंगे इसका उदाहरण लेके, जैसे हम लोग यहाँ पर उसका उदाहरण लेके बात करेंगे तो यानी कि दो इंटू आठ क्या हुआ, और अचर संख्या की अगर हम बात करें तो दो इंटू आठ क्या हो गया, सोलह हो गया, यानी यानी कि प्लस इंटू प्लस क्या हो गया, प्लस हो गया। यानी कि जैसे यहाँ पर इसका अगर हम लोग बात करेंगे एक्स का मान हम लोग जैसे कि माइनस दो लेंगे, ठीक है, एक्स का मान क्या लेंगे, माइनस दो लेंगे, और वाई का मान जैसे कि यहाँ पॉजिटिव है तो उसको पॉजिटिव लेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ दूना सोलह।
सोलह हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखेंगे कि एक माइनस दिया हुआ है, यानी कि माइनस इंटू प्लस, तो क्या हो जाएगा, ये बिल्कुल माइनस हो जाएगा। और अगर हम तीसरे एग्जाम्पल की बात करेंगे तो यानी कि एक्स इंटू एक्स इंटू क्या है, माइनस वाई, यानी कि एक्स का मान अगर हम पॉजिटिव टू रखें और वाई का मान अगर हम माइनस एट रखें तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी माइनस सोलह हो जाएगा, क्योंकि प्लस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस होता है। और अगर हम इसके एग्जांपल की बात करें तो यहाँ की माइनस दो इंटू माइनस आठ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ तो सोलह तो हो जाएगा, लेकिन कैसे होगा सोलह, यानी कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस बिल्कुल प्लस होता है। यहाँ पर क्या होगा, माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, दो गुना आठ क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो उम्मीद है आप लोगों ने यहाँ तक बिल्कुल अच्छी तरीके से कंसेप्ट समझ लिए होंगे कि चर संख्या किसको कहते हैं और अचर संख्या किसको कहते हैं, और चर और अचर संख्या को हम किस प्रकार गुना कर सकते हैं, और साइन में कोई भी परिवर्तन होगा तो साइन के परिवर्तन को हम लोग किस तरह से, यानी कि संकेत होगा जो माइनस प्लस संकेत होगा तो उसके नियम को हम लोग कैसे जानेंगे। तो हम लोगों ने यहाँ पर सब कुछ जान लिया। अब मुझे आशा है कि किसी प्रकार के algebra algebraic क्वेश्चन में हम लोग को दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसी तरह से वीडियो के साथ मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, जो भी छूटा हुआ है उसको अगले वीडियो में कवर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो।